ये जो पूरा मामला है आपने भी देखा, उत्तर प्रदेश के अंदर तो इसको लेकर काफी हंगामा मचा हुआ है। आ, इस पे आपकी प्रतिक्रिया हम चाह रहे हैं। जी डॉक्टर सुनील।
जी। जी, जो पूरा मुद्दा है असल में lateralentry का मुद्दा, ये बहुत गंभीर है, गंभीर कई कारणों से है। एक इसके अंदर कारण ये है कि आप जो पूरा प्रोसेस है, आप उस प्रोसेस को साइडलाइन कर देते हैं। देश के अंदर जो भी परीक्षाएँ होती हैं, आईएएस की हों, आईपीएस की हों, यूपीएससी की हों, जो भी परीक्षाएँ होती हैं देश के अंदर, ये एक प्रोसेस है किसी भी व्यक्ति का, किसी भी अभ्यर्थी का चयन करने के लिए। उस पूरे प्रोसेस को आप एक दरकिनार करने का काम करते हैं। तो पहला यही सवाल है कि क्या ये ठीक है? आ, मुझे लगता है कि ये ठीक नहीं है। अब इसमें जो कॉरपोरेट का मसला है वो ये है कि कॉरपोरेट जो इंटरेस्टेड है, वो इंटरेस्टेड है कि कैसे पॉलिसी मेकिंग के अंदर, हालाँकि हम लोग ये मानते हैं कि इस समय जो सरकार है वो कॉरपोरेट की सरकार है और कॉरपोरेट जो है वो परमानेंट गवर्नमेंट है और उसके मैनेजर्स बदलते रहते हैं, ये एक समझ है। अब कॉरपोरेट को उससे चैन नहीं है, उससे उसको संतुष्टि नहीं है। उसे लगता है कि डायरेक्ट जो हमारे आ, मतलब अंडरस्टैंडिंग वाले लोग हैं, कॉरपोरेट को लाभ देने के लिए जो पॉलिसी बनाई जानी चाहिए, तो हम उसे सांसदों के माध्यम से क्यों बनवाएँ, एमएलएस के माध्यम से क्यों बनवाएँ, पॉलिसी मेकिंग के अंदर डायरेक्ट हमारे लोगों को बिठा देना चाहिए। और मुझे लगता है कि जो योजना आयोग खत्म किया गया, नीति आयोग बना, उस समय यही अंडरस्टैंडिंग थी, उसी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से काम किया। हालाँकि उसके पहले भी जब आयोग था, जो है योजना आयोग था, तब भी हम कहते थे कि वहाँ पर वर्ल्ड बैंक के और आईएमएफ के प्रतिनिधि जो है बैठे हुए थे। एक समय में तो जो है खुद मनमोहन सिंह जी के बारे में ये वाली बात कही जाती थी। लेकिन और ये हुआ भी, एलपीजी को जब लाया गया, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी को लाया गया, लेकिन अभी ये है कि जिसे कहते हैं खुला खेल फरकावादी, वो जो है चाहते हैं कि हमारे लोग, जब अडानी अंबानी की सरकार है ही तो उसी के विशेषज्ञ क्यों ना बैठे, और उनकी जो है लिस्ट सीधे, अगर वो लिस्ट आ जाएगी जो है चौटाला जी के यहाँ से, तो उनको 10 साल की जेल हो जाएगी, वो प्रोसेस से बाहर हो जाएँगे। वही लिस्ट जो है आरएसएस के ऑफिस से आ जाएगी, अडानी अंबानी के ऑफिस से आ जाएगी और उनको टॉप मोस्ट पोजीशंस के ऊपर बैठा दिया जाएगा, तो वो lateralentry के नाम पर जो है।
उसको लोगों के ऊपर, देश के ऊपर थोपने का काम कर दिया जाएगा। ये पूरा का पूरा इशू है और क्योंकि आरएसएस ही सब नियुक्तियों के अंदर, छोटी-छोटी नियुक्तियों के अंदर, जहाँ कहीं पर भी इनकी सरकारें हैं, उसके अंदर जो संगठन मंत्री होते हैं, मतलब जिले स्तर की नियुक्तियों के लिए जिला स्तर का संगठन मंत्री, राज्य की नियुक्तियों के लिए जो है वो राज्य स्तर का संगठन मंत्री, देश के अंदर बड़ी नियुक्तियों के लिए जो है देश का जो संगठन मंत्री, इनका डायरेक्ट एक किस्म का इन्वॉल्वमेंट हो गया है। और इसका अगर किसी को चेहरा देखना हो पूरा, तो वो देश के विश्वविद्यालयों के जो है वो देख ले, जो वाइस चांसलर्स हैं उनको देख ले, और देश के अंदर जो गवर्नर्स बैठे हुए हैं, ये भी तो lateralentry से ही आए ना, डायरेक्ट जो गवर्नर्स होते हैं वो तो lateralentry से ही आते हैं, और वो किस, किस तरीके का उत्पात मचाने का काम कर रहे हैं ये पूरे देश के अंदर आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं। और जब भी जो विपक्ष रहता है वो सबसे ज्यादा जो है वो प्रताड़ित अगर रहता है, सत्ता पक्ष अगर उसके खिलाफ में कोई गवर्नर है तो वो उसी से रहता है। lateralentry के अंदर एक केवल जरूर एक ऐसा सवाल है जिसके ऊपर जरूर चर्चा होनी चाहिए कि विशेषज्ञता जो है वो विशेषज्ञता, जिस विशेषज्ञता की जरूरत है, वो ये कहते हैं कि वो विशेषज्ञ हमारे पास में आ, नहीं है, तो इसीलिए हम उसे बाहर से लेने का काम करते हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा कि तमाम सरकारों के जितने आर्थिक सलाहकार हैं, हम लोग जब कहते हैं कि केवल सरकारें बदलती है, पार्टियाँ बदलती हैं, लेकिन सब पॉलिसी वही रहती है, एलपीजी वाली पॉलिसी रहती है, क्यों रहती है? क्योंकि उसके जो मुख्य सलाहकार हैं वो वही रहते हैं। तो ये एक बड़ा सवाल है। और ये जो आरोप लगाया है कि पहले जो है कि पहले से इसकी शुरुआत जो है प्रशासनिक सुधार आयोग जब बना, वीरप्पा मोला मोली जी के जो है वो उसके अध्यक्ष थे और उन्होंने जो सिफारिश दी, उन्होंने इस सिफारिश को 2005 के अंदर उन्होंने इस सिफारिश देने का काम किया था। इसके पहले भी जो है इसको लेकर के काफी चर्चा हुई है, लेकिन मुझे लगता है कि इंडिया गठबंधन ने, कांग्रेस पार्टी ने, समाजवादी पार्टी ने, इंडिया गठबंधन ने इसमें क्लियर कट स्टैंड ले लिया है और इसको बता दिया है कि जो आरक्षण खत्म होने की जो आशंका हम बता रहे थे, जो हम संविधान के खत्म होने की आशंका बता रहे थे, देखो वो सही साबित होने लगा। lateralentry के माध्यम से आरक्षण भी खत्म किया जा रहा है और जो प्रोसेस थी उस प्रोसेस को भी खत्म करने का काम किया जा रहा है। समाजवादी पार्टी दो अक्टूबर से इसको लेकर के आंदोलन की पूरी रूपरेखा जो है, मुझे लगता है जो प्रवक्ता हैं वो उसके बारे में विस्तृत तौर पर बताएँगे तो वो ज्यादा बेहतर और ज्यादा प्रमाणिक होगा। जी।